दिल्ली से बड़ी खबर इस वक्त की मिल रही है। पूरे मामले पर असम पुलिस का बयान सामने आ चुका है। पर असम पुलिस ये बता रही है कि असम के 15 जिलों में 15 मामले दर्च कराए गए थे पवन खेड़ा के खिलाफ 15 मुकदमे दर्च थे और असम पुलिस नहीं दिल्ली पुलिस को ये कहा था कि पवन खेड़ा को गिरफतार किया। गिरफतार होकर जाते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं एरपोर्ट के बाहर की ये तस्मीर है और भारी हंगामा क्योंकि इंडिगो की फ्लाइट से तमाम कॉंग्रोसी नेता आ रहे थे दिल्ली उसमें पवन खेड़ा भी शामिल थे और किस तरह से अंदर ही बैट गए त ठ्रांजिट रिमांच पर लिया जाएगा और फिर उसके बाद असम पॉलिस को दिल्ली पुलिस सोब देगी पवन खेड़ा को क्योंकि असम पुलिस की तरफ से ही दिल्ली पुलिस को ये कहा गया था कि आप पवन खेड़ा को गिरफतार करें तो ये बड़ी खबर दिल्ली से आपको फिलाल जो तस्वीरे मिल रही है वो हम दिखा रहे हैं कॉंग्रेसी नेता पवन खेडा आखिर कार गिरफतार किये गए भारी ओंगामा कॉंग्रेसी नेताओं की तरफ से जरूर किया गया बाकाइदा धरने पर बैठते हुए कॉंग् गंटे तक यह हाई बोल्टेज ड्रामा चलता रहा लेकिन फ्लाइट आगे बढ़ नहीं पाई आप उसके बाद किस तरह से पवन खेडा को दिल्ली पुलिस ले जाती हुई दिखाई दे रही है यहन तस्वीरों में आप देख सकते हैं